किदेश हिंद की बेटी हूँ मैं हिंदी का सम्मान लिखूंगी अक्शरों को जोड कर मैं भारत का गुडगान लिखूंगी भगत सिंग सुखदेव गुरु सब शामिल होंगे कविताओं मैं अखंड भारत का अपने स्वाभी मान लिखूंगी मैं धन्वाद अर बरसों का बनवास काट श्री राम आयोध्या आए हैं जन जन के आराध चारो धाम आयोध्या आए हैं मासरियू के पावन तट पर सब दीप दान कर आए हैं अवदपुरी के लाल आयोध्या धाम पुना जब आए हैं अर बरसों का बनवास काट श्री राम आयोध्या आए हैं जै श्री राम कि कभी हसाओंगा कभी रुलाओंगा कभी हसाओंगा कभी रुलाओंगा कहता है समय हूँ पल भर में बदल जाओंगा आएंगी जब खुशिया आएंगी जब खुशिया तुझे अपनों से मिलाओंगा और जब कभी परिसानी हो परिचित मतलबी चहरों से कराऊंगा कहता है समय हूँ पलभर में बदल जाऊंगा कभी साथ निभाऊंगा तो कभी तुझे अकेला ही छोड़ जाऊंगा कभी साथ निभाऊंगा तो कभी तुझे अकेला ही छोड़ जाऊंगा कभी सवाल बन कर खड़ा रहूंगा तो कभी खुदी ही जवाब बन जाओंगा कहता है समय हूँ पलभर में बदल जाओंगा धन्यवाद होगी निराश जब जिन्दगी होगी निराश जब जिन्दगी एक किरनास की बन जाओंगा और गिरे हुए मनोबल को कि इतनी जल्दी न जच कर मुझे न रह किसी भी धोके में खुश्बू बन कर बिखर जाओंगी महग्स हवा के जोके में मेरे जुनून की हद तुम न पहचान पाओगे और खुद में ही खोए रहने वालो तुम हमें कहां ढून पाओगे जो तुम बे बजाही बे ख्याली में मुझे जच कर लेते हो सुना है तुम्हारी कलप नाओं में मुझे मेरे ही कृड़ाड से तुम जुदा कर देते हो पन बाद कि उड़ गई है नींद उड़ गई है नींद आँखों की कहीं राथ भर जागा है मानो सपना सा कोई बेफिक्री थी कहीं जो अब फिक्र मंद है इस दिल में मानो हजारों खुआशे बंद है हुँ कैद उस परिंदे की तरह हुँ कैद उस परिंदे की तरह जो उड़ना चाहता है मानो फिर भी नजर बंद है कि कोशिशों की उस पहल की कोशिशों की उस पहल की अब दस तक नहीं मिलती पहले तुम याद करो या पहले हम याद करें इस बहस में अब बात नहीं होती खोसे गए हैं कहीं खोसे गए हैं कहीं वो पहले से रिष्टे जिंदगी की इस कहानी में अब उनसे मुलाकात नहीं होती फिर आएंगे कई हग जताने वाले कुछ अपना पन दिखाने वाले तो कुछ फिक्र जताने वाले है ये वो मुखोटे जो दूसरों को रूला कर खुद हसने वाले रहना तुम संभल कर जरा ना आएंगे कोई सांस निभाने वाले धन्यवाद प्रेम की पाती से मेरा अंतश्य सजे हो मधुर गीत जो बासुरी सा बजे राग ऐसा अभी तक छिडा ही नहीं प्रेम से अपना जीवन सजाने लगूं प्रेम से अपना जीवन सजाने लगूं प्रीत राधासी कैसे निभाने लगूं वो कनहया अभी तक मिला ही नहीं बहुत बहुत धन्यवाद